आज इंडस्ट्री में हिंदू मुस्लिम रिलीजन्स को लेकर बहुत कुछ बवाल चल रहे हैं, लेकिन इसी इंडस्ट्री में एक वक्त ऐसा था जब एक मुस्लिम प्रोड्यूसर ने जय हनुमान नाम का सीरियल बनाया था और इस सीरियल को इतनी शिद्दत से बनाया कि ये सीरियल तब का टॉप सीरियल बना, सिर्फ पॉपुलैरिटी में ही नहीं बल्कि कमाई के मामले में भी। इस सीरियल ने दूरदर्शन को इतनी कमाई दी कि इसकी जय जयकार संसद तक गूंज उठी। आखिर जय हनुमान सीरियल के पीछे क्या कहानी है? क्यों संजय खान, जो सुजैन खान के पिता हैं, उन्होंने अलग रिलीजन से होने के बावजूद हिंदुओं के भगवान हनुमान पर यह सीरियल बनाया और इसकी प्रेरणा उन्हें कहाँ से मिली और इससे उनके जीवन में क्या चेंजेस आए, आज के इस कब की और कैसे के एपिसोड में हम ये जानेंगे। संजय खान वैसे तो अपने टाइम के कंट्रोवर्शियल एक्टर है, लेकिन एक्टिंग के बाद जब वो प्रोडक्शन में आए तो उन्होंने बहुत ही शानदार सीरियल्स बनाए। उनका टीपू सुल्तान बहुत ही पॉपुलर रहा। द ग्रेट मराठा भी लोगों ने बहुत पसंद किया और ऐसे ही उन्होंने बनाया जय हनुमान। लेकिन जय हनुमान की इंस्पिरेशन की जो कहानी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। हम सब जानते हैं कि संजय खान की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आया था जब वो ज़िंदगी और मौत के बीच जूझ रहे थे। वो तेरह महीने तक हॉस्पिटल में रहे थे, उनके सेट पर आग लग गई थी और वो बुरी तरह झुलस गए थे। इस एक्सीडेंट के बाद संजय खान और ज़्यादा लाइफ को लेकर सीरियस हो गए थे और संभल गए थे। यही वो टाइम था जब संजय खान के द ग्रेट मराठा की शूटिंग जयपुर में चल रही थी और तब सामोद पैलेस के पास में जो हनुमान मंदिर है, संजय खान इस मंदिर में दर्शन के लिए गए थे। संजय खान की मुलाकात उस मंदिर के पुजारी से हुई। पुजारी के साथ संजय खान कुछ देर बैठे तो पुजारी ने उन्हें बताया कि जब आपको वो इंजरी हुई थी, जब आप आग में झुलसे थे, आप तेरह महीने तक हॉस्पिटल में रहे थे, तब मैंने इन्हीं हनुमान जी से आपके सही होने की कामना की थी और आज आप यहाँ आए भी हैं। संजय खान पुजारी की उस बात से बहुत इम्प्रेस हुए और फिर पुजारी से वो और बातें करने लगे, हनुमान जी की कहानियाँ सुनने लगे। संजय खान ने पुजारी के साथ कुछ घंटे हनुमान जी के मंदिर में बिताए, हनुमान जी की कहानियाँ सुनी, जो कुछ वो उनके पास लेकर गए थे वो उन्होंने मंदिर में डोनेट किया, चढ़ावा दिया और उस दिन हनुमान जी से एक वादा वो करके आए थे कि मेरा अगला सीरियल जो होगा वो हनुमान जी पर होगा। संजय खान अपनी शूटिंग खत्म करके मुंबई आते हैं और मुंबई आते ही वो जय हनुमान टीवी सीरियल की प्लानिंग शुरू कर देते हैं। अपने एक दोस्त रंजन सिंह जो कि एनएसडी से थे, उनके साथ मिलकर संजय खान जय हनुमान की प्लानिंग करते हैं।
शो के लिए वो इतने एक्साइटेड होते हैं कि अगले दिन जब एपिसोड के लिए गायत्री मंत्र बोलना था आर्टिस्ट को, तब संजय खान ने खुद ने अपनी टीम को कह दिया था कि मुझे गायत्री मंत्र सिखाओ, क्योंकि कल मैं एक्टर्स को बताऊंगा कि गायत्री मंत्र को कैसे पढ़ना है। संजय खान ने एक रात में गायत्री मंत्र को कंठस्थ किया और अगले दिन शो की शूटिंग के दौरान एक्टर्स को बताया कि किस तरह से गायत्री मंत्र को पढ़ना है। इस शो की शूटिंग शानदार रही। दूरदर्शन से इस शो को अप्रूवल मिल गया और ये शो दूरदर्शन पर इतना पॉपुलर हुआ कि इस शो ने दूरदर्शन को बहुत कमाई दी। इस शो की टीआरपी 27 तक पहुंच गई थी और इस टीआरपी और इनकम को देखते हुए ही दूरदर्शन, जिसने 54 एपिसोड्स अप्रूव किए थे, उन्होंने इन एपिसोड्स को बढ़ाकर 184 एपिसोड्स का स्लॉट संजय खान को दे दिया था जय हनुमान के लिए। सुषमा स्वराज उस वक्त आईएनबी की मिनिस्टर थी और तब उन्होंने संसद में भी इस शो की तारीफ की थी। उन्होंने कहा कि संजय खान ने ये जो शो बनाया है ये बहुत ही पॉपुलर हो रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जहां एक तरफ दूरदर्शन खुद पैसा देकर जो शो बनवाता है वो शोज़ इतने पॉपुलर नहीं हो रहे हैं, वहीं संजय खान ने ये शो खुद अपने पैसों से बनाया और इस शो को टेलीकास्ट करवाने के लिए भी 46 लाख रुपए वो दिया करते थे। और फिर शो इतना पॉपुलर, इस शो से दूरदर्शन को रेवेन्यू के मामले में सबसे ज़्यादा कमाई आई। हालांकि संजय खान की भी किस्मत इस शो ने पलट दी। हनुमान जी पर उन्होंने विश्वास रखा और उसका प्रसाद उन्हें मिला भी। संजय खान का ये शो इतना शानदार चला कि शो के जो एडवर्टीजमेंट थे उसके लिए संजय खान ने उस टाइम में, यानी कि ये बात 97-98 की है, तब 1 करोड़ 30 लाख के एडवर्टीजमेंट्स बेचे थे और ये शो बहुत ही पॉपुलर हुआ था। इस शो से संजय खान को फाइनेंशियल प्रॉफिट तो हुआ ही, लेकिन ये शो उनके लिए लाइफ चेंजिंग शो रहा। इसके बाद उनके बर्ताव में भी बहुत बदलाव आ गया था। घमंड जो थोड़ा कुछ कभी अगर उनके अंदर रहा भी होगा तो वो बिल्कुल निकल गया और वो बिल्कुल ग्राउंडेड इंसान की तरह बिहेव करने लगे। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये उन्हीं रंजन सिंह ने बताया जो संजय खान के साथ जय हनुमान सीरियल पर काम कर रहे थे।